Good morning everyone, my name is Mohsin Sayyed and welcome to our Udaan Academy. So what we are going to study today, कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम एनसीईआरटी हिस्ट्री 8th का second topic from trade to territory, जिसका हमने फर्स्ट पार्ट देखा था और फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि बैकग्राउंड, कि how the Britishers took permission, कि किस तरह से Britishers एक व्यापार करने की दृष्टि से the perspective of trade they took permission and establish East India Company, किस तरह से उन्होंने एक लंदन में ईस्ट इंडिया कंपनी बनाई और किस तरह से परमिशन ली भारत में व्यापार करने की। तो पहला पार्ट हमने बैकग्राउंड में ये देखा था। आज सेकंड पार्ट रहेगा हमारा, इसी टॉपिक का सेकंड पार्ट रहेगा और इस सेकंड पार्ट में हम क्या देखेंगे, इस सेकंड पार्ट में हम देखेंगे आज के इस पार्ट में इंट्रोडक्शन, हमारा इंट्रोडक्शन देखेंगे इस चैप्टर में कि what we are going to study in this chapter, कि इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे India before the coming of British, कि भारत देश Britishers यानी कि अंग्रेज आने से पहले हमारा भारत देश कैसा था, कौन-कौन सी पॉलिसीज थी, किस तरह से थे, इसके बारे में हम छोटा सा अध्याय इस इस लेसन में देखेंगे। Then how did they came, कि वो भी फिर से हम देखेंगे how did they came in India, ये हमने बैकग्राउंड में ऑलरेडी देखा था। Then how trade lead to battle, हाँ सबसे जरूरी जो हमारा पॉइंट रहेगा इस चैप्टर में वो रहेगा how how trade lead to battle, कि किस तरह से व्यापार से एक युद्ध की परिस्थिति निर्माण होती है। How trade lead to battle के अब यहाँ पे युद्ध होने शुरू होते हैं, ठीक है, कि कौन-कौन से युद्ध होते हैं और वो किस लिए होते हैं। जैसे कि हमारे भारत में सबसे जो महत्वपूर्ण युद्ध थे, the important battles fought between Indians local ruler rajas and Britishers, उनमें से एक था battle of Plassey. Battle of Plassey के बारे में हम देखेंगे, Battle of Plassey का युद्ध क्यों हुआ, किसके बीच हुआ, कौन इसमें हारा और कौन जीता। We are going to discuss about the Battle of Plassey, then Battle of Buxar, उसी तरह Battle of Plassey, Battle of Buxar देखेंगे। Then war with Tipu Sultan, Mysore के जो राजा थे, बादशाह थे, war with Tipu Sultan हम देखेंगे। Then war with Marathas, हम war with Marathas भी देखेंगे, किस तरह से war with Marathas हुए, Tipu Sultan हुए। तो ये जो महत्वपूर्ण जो हमारे पॉइंट्स है इस टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं। देन हम देखेंगे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जो Britishers ने पॉलिसी इंट्रोड्यूस की थी, कौन कौन सी पॉलिसीज थी उनके बारे में हम देखेंगे। हम देखेंगे the company army, how the company expand their rule and setting up a new administration, okay, कि किस तरह से उन्होंने अपनी Army यहाँ पे बनाई, साम्राज्य प्रस्थापित करना था, फैलाना था उसको, तो Army तो जरूरी थी, तो किस तरह से उन्होंने अपनी एक Army बनाई, धीरे धीरे पूरे भारतवर्ष में उन्होंने साम्राज्य प्रस्थापित किया और अपना एक setting up a new administration उन्होंने इंट्रोड्यूस किया। तो इन सारी चीजों पर हमारा हमारे जो सब पॉइंट्स एंड टॉपिक्स रहेंगे इस पर हम चर्चा करेंगे, इस पर we are going to discuss, ठीक है। आई होप सो ये जो हमारा छोटा सा वीडियो था, एक इंट्रोडक्शन था कि हम हमारे इस टॉपिक में यानी कि हमारे इस लेसन में आगे कौन-कौन सी चीजें पढ़ने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर हमारे अगले लेसन के साथ, जिसमें हम शुरुआत करेंगे हमारे इस टॉपिक की, from trade to territory, standard eighth NCERT history. Thank you, thank you very much, have a nice day.